Good morning everyone. आज हम डोमेस्टिक एनिमल्स में के बारे में पढ़ेंगे। जैसे ऑलरेडी हम वाइल्ड एनिमल्स के बारे में पढ़ चुके हैं। वाइल्ड एनिमल्स जो हैं वो जंगल में रहते हैं। तो डोमेस्टिक एनिमल्स कहाँ रहते हैं? वो हमारे घरों में। इनको हम घर में रख सकते हैं। ये जंगल में भी रहते हैं लेकिन हम इन्हें घर पे भी रख सकते हैं। तो इनको हम बोलते हैं डोमेस्टिक एनिमल। जो हमारा फर्स्ट डोमेस्टिक एनिमल है that is cow. आपने देखी है ना काउ? काउ की देखो फोर लेग्स हैं, वन टेल है, टू हॉर्न्स हैं और टू ईयर्स हैं और इसकी टू आईज होती है। और ये बोलती कैसे है? मू मू, ऐसे ये बोलती है। और हमें काउ क्या देती है? मिल्क। अगर आपसे कोई पूछे which animal give us milk, that is cow. Cow के मिल्क से हम क्या बनाते हैं? आइसक्रीम, कर्ड और हम बटर। तो ये सब चीज़ें हम काउ के मिल्क से बनाते हैं। Now move on the next animal. The next animal is dog. भू भू भू, आपने देखा है ना डॉग? और वो बार्क कैसे करता है? भू भू भू। इसको हम गार्ड भी कहते हैं और ये काफ़ी लोगों के घरों में रहता है। आपने भी शायद अपने घर में हो, आप में भी किसी ने अपने घर में रखा होगा। तो इसको हम फ्रेंडली भी कहते हैं ह्यूमन का, क्योंकि ये प्रोटेक्ट करता है हमारे होम्स को कि कोई भी स्ट्रेंजर या कोई भी बाहर से कोई हमारे अंदर ना आ सके। अगर कोई घर के अंदर आता है तो ये पहले ही हमें बात करके, भौ भौ करके हमें बता देता है कि कोई आया है। तो this is the human friendly जो है फ्रेंड है हमारा, ह्यूमन का फ्रेंड है। और इसको अगर कोई बोले who guard the home, तो you have to tell the dog is the one that guards the home. The next animal is cat. Meow meow. आपने देखा है ना कैट्स, काफ़ी कैट्स घूमती रहती हैं। तो that is, ये जो कैट होती है ये वाइट कलर की भी होती हैं, ब्लैक कलर की भी होती हैं और ब्राउन कलर की भी होती हैं। कुछ इन पे स्ट्राइप्स भी होते हैं। तो इनको हमने देखा है ना आपने भी। तो ये कैसे बोलती हैं? म्याऊं म्याऊं। और ये गुड हंटर होती हैं, मतलब ये अपना शिकार बड़ी तेज़ी से धीरे धीरे जाके पकड़ लेती हैं। शिकार जो हमारा, ये क्या खाती हैं? माइस, माउस, मतलब चूहे खाती है। तो जब भी इसको माइस या माउस मिलता है तो इसको खा जाती है। तो who loves to eat mice, that is cat. So these are the three animals, cow, dog and cat. So there, there are three questions on these animals, domestic animal. The first question is, which animal give us milk? Cow. Who guards our homes? Dog. Who loves to eat mice? Cat. So you have to revise these three questions on these three animals. This is the homework for today. Thank you.